Zaika India ka YouTube channel पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक और Ramzan special recipe. आज हम बनाएंगे कीमे की khamiri puri. Khamiri puri सूरत की एक फेमस स्ट्रीट फूड में से एक है। सूरत की स्पेशल इस recipe को आज हम चिकन के कीमे से बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पूरी के लिए हमें कीमे, आलू और चना दाल की बॉल्स बनानी है। तो इसलिए हमें चना दाल और आलू को प्रेशर कुकर में बॉईल कर लेना है। तो हमने चार टेबलस्पून जितनी चना दाल ली है और इसे हमने पानी से अच्छी तरह धोकर पंद्रह मिनट के लिए भिगो दिया था। इसी के साथ हमने यहाँ पर मीडियम साइज़ के तीन आलू लिए हैं। आलू को हमने बीच में से काट लिया है। इसे भी हम प्रेशर कुकर में डाल देंगे और इसे बॉईल करते वक्त हम इसमें दो कप पानी डालेंगे। तो खमीर बनाते वक्त हम इसी पानी का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो हमने यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ही पानी ऐड किया है। अब हम प्रेशर कुकर को लीड से कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर दो प्रेशर आने तक इसे बॉईल कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर दो प्रेशर आने के बाद हमने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया और अब इसके प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने देंगे और इसकी लीड को खोल लेंगे। तो अब हम इसमें से आलू अलग निकाल लेंगे और इसे छील कर इसे हमें अच्छे से मैश कर लेना है और हमें चना दाल को भी छन्नी से छान लेना है और इसका जो पानी है इसे हम संभाल कर रखेंगे। इस पानी का इस्तेमाल हम खमीर बनाते वक्त करेंगे तो इसे हम फेंकेंगे नहीं। खमीर बनाने के लिए हमने दो कप मैदा लिया है। वज़न के हिसाब से ये 250 ग्राम है। तो इसमें हम एक टीस्पून नमक डाल देंगे और इसी के साथ हमें इसमें डाल देनी है यीस्ट। तो हमने यहाँ पर दो टीस्पून जितनी एक्टिव यीस्ट ली है, जो कि आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी। मार्केट में आपको दो तरह की यीस्ट मिलेगी, जो कि एक इनएक्टिव होती है और एक्टिव। तो हमें यहाँ पर एक्टिव वाली यीस्ट का इस्तेमाल करना है और इसी के साथ हमें इसमें एक टेबलस्पून तेल डाल देना है। और हमने जो आलू बॉईल किए थे उसे हमने अच्छे से मैश कर लिया है। तो मैश किए हुए इन आलू का तीसरा हिस्सा यानी कि एक तिहाई हिस्सा हम खमीर बनाते वक्त इस्तेमाल करेंगे। तो पहले हमें इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका खमीर तैयार कर लेंगे। और इस स्टेज पर हमें उसी पानी का इस्तेमाल करना है जिस पानी में हमने चना दाल और आलू को बॉईल करके रखा है और ये पानी ऑलरेडी गर्म है।
अगर आपको लगे कि पानी की क्वांटिटी थोड़ी कम है तो आप थोड़ा पानी अलग से गर्म कर लें, लेकिन पानी को ज़्यादा गर्म मत कीजिएगा, पानी थोड़ा गुनगुना ही होना चाहिए। लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना पानी काफ़ी होगा। और ये जो पानी है ये भी ज़्यादा गर्म नहीं है, इसे भी हमने थोड़ा गुनगुना ही रखा है। तो इस तरह से हमने खमीर तैयार कर लिया है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। हमने इसे ज़्यादा पतला भी नहीं किया और ना ही इसे ज़्यादा गाढ़ा किया है। और अब इस तरह से हम एक ही डायरेक्शन में हाथ चलाते हुए इसे पाँच मिनट तक मिक्स करते रहेंगे। और अब हम इसे सेट करने के लिए धूप में रख देंगे या फिर किचन में किसी ऐसी जगह पर रखें जो थोड़ी गर्म हो। तो दो घंटे के लिए इसे रख देंगे। बॉल्स बनाने के लिए हमने आलू और चना दाल तो बॉईल कर ली है, लेकिन कीमा अभी पकाना बाकी है। तो हम एक पैन में एक टेबलस्पून तेल गरम करने के बाद इसमें 250 ग्राम चिकन का कीमा डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर इसे पाँच से सात मिनट के लिए फ्राई करेंगे। पाँच से सात मिनट तक फ्राई करने के बाद आप देखेंगे कि कीमे का कलर चेंज होने लगा है और इसमें से काफ़ी पानी रिलीज़ होने लगा है। अब हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम कर देना है और इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो दो टीस्पून भर के हमने इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून छोटी हरी मिर्च का पेस्ट। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसी के साथ हमें इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना है। तो हमने यहाँ पर सिर्फ एक टीस्पून जितना नमक ऐड किया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक कि इसका पानी सूखने ना लगे। तो कुछ देर तक पकाने के बाद आप देखेंगे कि कीमे का पानी ड्राई होने लगा है और अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें सारे पाउडर मसाले डाल देंगे, जैसे कि एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक चौथाई टीस्पून जीरा पाउडर, एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्योंकि हमने चिकन का कीमा लिया है तो इसे पकने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। और अच्छे से मिला देने के बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो हमने एक बड़ी साइज़ की प्याज को चॉपर में बिल्कुल बारीक काट लिया है। तो यहाँ पर हम एक बात का ध्यान रखेंगे कि प्याज काटने के बाद हम हाथों से निचोड़ कर प्याज का सारा पानी निकाल लेंगे, मिला लेंगे इसे और कीमे को लो फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक कि ये पूरी तरह कुक ना हो जाए।
मसालों के साथ, प्याज के साथ हमने इसे लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए और पका लिया है और इसी के साथ कीमा अच्छे से कुक हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे। तो अब हमने यहाँ पर एक बड़ा मिक्सिंग बोल ले लिया है। कीमे को हमने रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लिया और अब हम इसे इस बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। और इसी के साथ हमने जो चना दाल बॉईल करके रखी हुई है उसे भी इसमें डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल परफेक्ट बॉईल हुई है। और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया और आधा कप बारीक कटे हुए पुदीने के पत्ते। और हमने जो आलू मैश करके रखे हैं उसे भी हम इसमें डाल देंगे। तो अभी हम आलू की सिर्फ आधी क्वांटिटी इसमें डाल रहे हैं। अगर ज़रूरत लगी तो बाकी के आलू इसमें ऐड करेंगे, नहीं तो रहने देंगे। और आपको जो भी मसाले कम लग रहे हों आप इस स्टेज पर डाल सकते हैं। तो हमने थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और नमक इसमें ऐड कर दिया है और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आलू एक बाइंडिंग एजेंट का काम करते हैं। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप बाकी के आलू भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और अब हमें इसमें से छोटी साइज़ के बॉल्स बना लेने हैं। तो इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेकर इस तरह से इसे बॉल का शेप दे देंगे और इसी तरह हम इस साइज़ के सारे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। और हमारा जो खमीर है इसे रखे हुए भी दो घंटे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि ये इसकी क्वांटिटी में डबल हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो इस तरह से हमें इसे कुछ देर तक एक ही डायरेक्शन में मिलाते रहना है। अगर आपको लगे कि खमीर थोड़ा पतला है तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा डाल सकते हैं। और एक डायरेक्शन में मिलाने के बाद इस तरह से हम इसे कुछ देर तक हाथों से फेंटते रहेंगे। तो तीन से चार मिनट तक हमें इसे इसी तरह फेंटते रहना है। लेकिन खमीर की जो कंसिस्टेंसी होनी चाहिए उससे हमने इसकी कंसिस्टेंसी को थोड़ा पतला रखा है, क्योंकि हमें जो बॉल्स के ऊपर खमीर कोट करना है उसकी क्वांटिटी हम कम ही रखेंगे। अगर आप चाहते हैं कि खमीर की क्वांटिटी बॉल्स में ज़्यादा हो तो आप इसे थोड़ा गाढ़ा रख सकते हैं। तो हमने इस साइज़ की तीस बॉल्स बनाकर तैयार कर ली है। अब हम पूरी को फ्राई करेंगे। एक तरफ तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और हमने जो बॉल बनाई है उसे हमें इस तरह से खमीर में डीप कर देनी है। हाथों पर थोड़ा सा पानी लगाते हुए बोल को खमीर से अच्छे से कवर कर देंगे और तुरंत हमें इसे तेल में डाल देना है।
तो आप देख सकते हैं कि सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए हम सारी बॉल्स पर खमीर को इसी तरह अप्लाई कर रहे हैं। पहले हमने बॉल को खमीर में डाल दिया, फिर हाथों पर पानी अप्लाई करके इसे खमीर से अच्छे से कोट कर दिया और इसे फिर तुरंत ही तेल में डाल देंगे। और पूरी को फ्राई करते वक्त हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल हाई रखेंगे। अगर आपने यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम या फिर लो रखा तो हमारी जो पूरी है वो क्रिस्पी बनेगी, सॉफ्ट नहीं बनेगी। और हाई फ्लेम पर फ्राई करने के दौरान हम इसकी साइड्स को चेंज करते रहेंगे ताकि ये हर तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए। और हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक कि ये लाइट गोल्डन ना हो जाए। तो जैसे ही इसका कलर लाइट गोल्डन होने लगेगा हम इसे तेल में से निकाल लेंगे। तेल में से निकालने के वक्त शुरुआत में आपको इसकी ऊपर की लेयर थोड़ी क्रिस्पी लगेगी, लेकिन थोड़ी सी ठंडी हो जाने के बाद ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी। और इसी तरह हमें सारी khamiri puri फ्राई कर लेनी है। तो यहाँ पर हमारी सूरत की फ़ेमस कीमे की khamiri puri बनकर बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं कि ये कितनी सॉफ्ट है और बहुत ही मज़े की ये पूरियाँ बनकर तैयार होती है। आप इस रेसिपी को जब ट्राई करेंगे तो कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। सारी पूरियाँ फ्राई करने के बाद थोड़ा सा खमीर बच गया था तो उस खमीर में हमने थोड़ी सी चीनी डालकर उसे अच्छे से मिला लिया और हमने मीठी khamiri puri बनाई है। ये भी बहुत ही मज़े की लगती है। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।